इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ zepto app open नहीं हो रहा है, कैसे ठीक करें। hello dosto, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपका भी zepto एप्लीकेशन open नहीं हो पा रहा है, zepto एप्लीकेशन जो है एक यहाँ पर आपको जो है किसी भी सामान को ऑर्डर करने के लिए इस एप्लीकेशन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में ओपन नहीं हो रहा है तो किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर आप सभी को मैं इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। zepto एप्लीकेशन open नहीं हो रहा है, इसको ठीक करना काफ़ी आसान है। अब यहाँ पे इसको ठीक करने का दो से तीन तरीका मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला तरीका का इस्तेमाल करना है वो है दोस्तों अपना इंटरनेट को चेक करना है। कभी कभार क्या होता है कि जो हमारा मोबाइल का इंटरनेट है वो यहाँ पे अच्छे से नहीं चलता है, इसके कारण जो है किसी भी प्रकार का कोई भी एप्लीकेशन open नहीं होता है। तो आपको इंटरनेट को चेक कर लेना है। अगर आपका इंटरनेट ख़राब है तो आप यहाँ पे एक फ़्लाइट मोड का बटन दिया जाएगा, ऊपर के साइड से इस तरीके से आपको स्लाइड करना है और एक फ़्लाइट मोड का बटन होगा, इस पर एक बार क्लिक करना है और इसको ऑन करके फिर से आपको इसको एक बार बंद करके चालू कर देना है इस तरीके से। अब इसके बाद जो भी आपका मोबाइल का इंटरनेट होगा वो यहाँ पे काम करना स्टार्ट कर देगा और जो भी आपका इंटरनेट होगा वो अच्छे से वर्क करेगा और आपका एप्लीकेशन open होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर मान लीजिए इस तरीके से फिर भी आपका एप्लीकेशन open नहीं हो रहा है तो मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ। इसके लिए आप अपने मोबाइल के सेटिंग में चले आइए और मोबाइल के सेटिंग में आने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स वाला, आप जैसे कि देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है और then इस पर क्लिक करने के बाद आपको ढेर सारा एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है। आपको अपने यहाँ पे zepto app को सर्च करना है। सर्च का ऑप्शन दिया जाता है, इस पर आप क्लिक करें और यहाँ पे सर्च करें zepto, इस तरीके से एप्लीकेशन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहला काम जो करना है, थोड़ा सा नीचे आइए और यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको एक मोबाइल डाटा का बटन दिखेगा, उसके नीचे में जो स्टोरेज का बटन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे में दो ऑप्शन मिलेगा। पहला ऑप्शन है क्लियर डाटा और दूसरा ऑप्शन है क्लियर कैश। आपको क्लियर डाटा बिल्कुल भी नहीं करना है, इससे जो आपका यहाँ पे अकाउंट है वो लॉगआउट हो जाएगा। आपको क्लियर कैश पे क्लिक करना है और यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको जो है यहाँ पे फोर स्टॉप का बटन शो होगा, इस पर क्लिक करना है और ओके वाले बटन को दबा देना है। इतना काम करने के बाद जो आपका zepto एप्लीकेशन है वो ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर इस तरीके से फिर भी ओपन नहीं हो रहा है तो मैं आपको सबसे लास्ट तरीका बताता हूँ। इसके लिए आप अपने प्ले स्टोर में चले आइए। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है zepto. Zepto सर्च करने के बाद जो zepto app होगा वो आपके सामने आ जाएगा और इसको जो है आपको अपडेट कर लेना है। यहाँ पर इस एप्लीकेशन को अपडेट का ऑप्शन दिखेगा, अपडेट कर लेना है। कभी कभार एप्लीकेशन को अपडेट ना करने के कारण जो है ये एप्लीकेशन अच्छे से काम नहीं करता है, तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल भी याद रखना है और इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।